तो छठ महापर्व को लेकर गाइडलाइन जो जारी किया गया है उस पर प्रतिक्रियाएँ आ रही है अलग अलग हिस्सों से। और अगर हम बात करेंगे, ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं राजधानी रांची से, जहाँ पर जो कई संगठन ऐसे हैं जो आपदा विभाग की तरफ से छठ घाट छठ घाट में जाने को लेकर या छठ महापर्व मनाने को लेकर जो गाइडलाइन जारी किए गए हैं उस पर ये संगठन अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इससे पहले हमने आपको तस्वीरें दिखाई कि खलारी में कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए रांची सांसद संजय सेठ पहुँचे हुए थे। उन्होंने भी साफ तौर पर कहा सरकार से कि छूट इसमें मिलनी चाहिए, जो भी गाइडलाइन छठ महापर्व को लेकर जारी किए गए हैं उसमें छूट मिलनी चाहिए। बीजेपी इसका विरोध करती है। सांसद बीजेपी के रांची के सांसद संजय सेठ ने ये बातें कही। और ये जो तस्वीरें आपको इस समय हम दिखा रहे हैं,
होगी। ये जो पर्व है छठ महापर्व, ये किसी दल का पर्व नहीं है, किन्हीं लोक का पर्व नहीं है, पूरे भारत के लोक आस्था का महापर्व है। रैलियाँ होंगी, उपचुनाव होंगे, पूरे देश में उपचुनाव होंगे। बिहार जैसे बड़े राज्य में चुनाव होगा, वहाँ भी छठ में छूट है, लेकिन यहाँ नदी और तालाब नहीं जाएँगे। हम लोग ये सामूहिक रूप से मांग करते हैं कि अविलंब संशोधित गाइडलाइन जारी करे और राज्य सरकार को जो जनादेश मिला है उसका सम्मान करे और अविलंब अपना जो उनका कर्तव्य है उससे ना भागे। सभी छठ घाटों पर लाइट का व्यवस्था हो और उनकी साफ सफाई हो। और हम एक आग्रह करेंगे सभी हिंदुओं की ओर से, श्री महावीर मंडल रांची की ओर से, महानगर छठ पूजा समिति की ओर से कि जो बीमार लोग हैं, जिनको लगता है कि वो बीमार हैं, सर्दी खांसी या वायरल फीवर है, वो लोग छठ घाट पे जाने से बचें। और जो छठ पर्व कर रहे हैं उनको भी अनुरोध है कि अनावश्यक भीड़ लेकर घाट पर ना जाएं। और सरकार से बारंबार ये अनुरोध, ये विनती है कि हमको यदि वाली भाषा का प्रयोग ना करना पड़े और वो तुरंत हिंदू हित में, राज्य हित में, छठ महापर्व के हित में संशोधित गाइडलाइन जारी करे। इसी मांग को लेकर आज हम लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं।
सरकार है, आप बता दें कि यहाँ सभी लोग के छठ, सभी हिंदू की भावना का बहुत बड़ा छठ पर्व होता है और सभी के पास छत नहीं है, बिल्डिंग नहीं है, जगह नहीं है। कोई झोपड़पट्टी वाले हैं, गली में एक आधा घंटा घर लेके बनाए हुए हैं, उनके पास व्यवस्था नहीं है और ऐसे फरमान जारी करना ये दुर्भाग्यपूर्ण है। क्योंकि छठ में ये होना चाहिए कि एक घर से गाइडलाइन होना चाहिए, एक घर से पाँच लोग जाए, दस लोग जाए, कम संख्या में जाए, बीमार लोग नहीं जाए, लेकिन छठ जा, जाना ही नहीं है, ये कहीं भी से उचित नहीं है और ये अपने गाइडलाइन को उनको वापस लेना चाहिए। क्योंकि छठ इतना बड़ा पर्व है और भगवान का जो माने सब हिंदू का सबसे बड़ा छठ पर्व है और ये गाइडलाइन दिए हैं, ये तुगलकी फरमान वापस लेना होगा हेमंत सरकार को।
देख रहे हैं राजधानी रांची की ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पर कई ऐसे संगठन हैं जो इस गाइडलाइन का विरोध करते ये संगठन नजर आ रहे हैं। इनका कहना है कि संशोधित गाइडलाइन सरकार फिर से जारी करे।